दुनिया में एन्वार्मेंट की चर्चा तो लंबे अर्षे से होती थी लेकिन पिछले कुछ वर्षों से सामान ये मानवी की जीवन में उसका इंपेक्ट महसूस हो रहा है नेगेटिव इंपेक्ट महसूस हो रहा है और उसके कारण सब दूर एन्वार्मेंट एक चिंता का विश्य बना हुआ है और मानव जात के सामने चैलेंज है कि इस समस्या के समाधान के लिए हम किस प्रकार से रास्ते खोजें अभी पैरिस में कोग 21 के समाए बिश्व के नेताओं ने मिलकर के संकल्प किया उसका तो महत्पा है ही है लेकिन वहाँ दो महत्पापन इनिशेटिव लिए गए हैं एक इनोवेशन की दिशा में काम करना ताकि हम फोसिल फ्यूल से मुक्त होकर के एनरजी में किस प्रकार से आगे बढ़ें यूएस फ्रांस इंडिया तीनों ने मिलकर के इनिशेटिव लिया है इनोवेशन का बिल गेट्स फाउंडेशन भी उसके साथ जुड़ा है इसके एक सकारात्मक परणाम भविश में देखने को मिलेंगे दुनिया में करीब 122 देश ऐसे हैं कि जहां 300 दिन से ज़्यादा सूरत तपता है सूर्य प्रकास का लाप 300 से ज़्यादा इन देशों को 300 दिन से ज़्यादा मिलता है भारत के इनिशेटिव से उन देशों का एक संगठन हुआ है और उस संगठन का हेटक्वाडर भारत में रहने वाला है और सूर्य पुर्जा का उप्योग भविश में कैसे किया जाए उस पर ये देश मिलकर के काम करने वाले है मेकिन इंडिया का हमारा जो इनिशेटिव है उसमें आज एक नया नजराना ये दुनिया को भी काम आने वाला है क्योंकि बैटरी के एक नए प्रकार से रचना कैसे हो बैटरी के लाइप कैसी ज़्यादा हो और बैटरी कॉसिफेक्टिव कैसे हो इस पर रिसर्च हुआ है और उसका ये नतीजा है कि कुरानी बस में थोड़ा सा खर्च करके अभी आपने देखा होगा बस चल रही थी लेकि आवाज कहीं नहीं आ रही थी अगर बस चालू करे तो पता चलेगा कि चालू है अभी तो उसकी जरासी भी आवाज नहीं है लोगों को इसका लाब मिलेगा लेकिन अगर स्टार्ट अप इंडिया स्टेंड अप इंडिया में अगर नई पीडी के लोग इस बैटरी बनाने के काम में आएंगे आगे तो बहुत तेजी से हम हमारा पब्लिक ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टेम है उसमें इस नई रचना क ला सकते हैं हमारे नितिन जी को इन विश्वा में रूची भी है वो पढ़ते रहते हैं कुछ नो कुछ खोजते रहते हैं तो मैं उनको बधाई देता हूँ को उन्होंने एंवार्मेंट की दुरुस्टी से टेकनोलोजी को कैसे उप्योप किया जा और मेकिन इंडिया को ब प्रियास किया है मैं उनको बधाई